अलो चिल्ड्रेन, गुड मॉर्निंग, ओप यॉर आल वेल, ओके, तुड़े इन वाज जी के क्लास, वी विल दू पेज थर्टी वन, ओके, ये पेज कट कर लो, पेज थर्टी कंप्यूटर, कंप्यूटर आप लोग तो पड़ते हो ना, सो ये ये पेज कैंसल कर दो, ठीक है और ये जो पेज है देखो, थर्टी टू और थर्टी थर्टी त्री, ये आप लोग बस रीट करना घर में, ठीक है, ये रीडिंग कर लो, ओके, पेज थर्टी तू और थर्टी त्री आप लोग घर में रीट करो, ठीक है, और ये जो पेज है देखो, पेज थर्टी फोर, पेन एंड पेपर क्वेस्ट यह क्रॉस कर देना, ओके, तो आज हम लोग यह करेंगे, फार्म विद इडियम्स, मैच दा फॉलिंग, यहाँ पर आज का डेट लगाओ, यहाँ पर कुछ इडियम्स दिया हुआ है, और उसका मीनिंग यहाँ पर है, आपको मैच करना है, ठीक है? तो देखो, यह मीनिंग है, वेरी इजी, मैंने यहाँ पर सी लिका, तो उसका इडियम्स क्या है, एपीज ऑफ केक, एपीज ऑफ केक बहुत छोटा चीज है, बहुत इजी है ना, तो ऐसे उसको बोलते है, वेरी इजी, Next one, something that brings happiness, मैंने यहाँ पर D लिखा, D कौन सा है, यह, ray of sunshine, जब हम लोग बोलता है, तो हम लोग क्या समझाते है, something that brings happiness, A busy place यहापे मैंने ए लिखा busy place मतलग hive of activity यह word हम जो हम लोग जब बोलते है तो उसका meaning होता है hive of activity sorry a busy place to make somebody say something good about you मैंने यहापे B लिखा मतलग fish for a compliment okay then an unbelievable story यहापे E लिखा E मतलग tall story and unvision जो story सुनके या पढ़के हम लोगों को बिस्वास नहीं होता story को एक वार्ड में क्या बोलते है tall story very happy or delighted इसको समझे लेके हम लोग क्या बोलते है age में देखो क्या है over the moon so very happy or delighted means over the moon यह देखो picture ठीक है then number seven special day means red letter day हम लोग के यह special है यह किसी के लिए special है तो हम लोग उस day को क्या बोलते है red letter day means a special day last one number eight a small a very small part of something big or whole उसको क्या बोलते है G में a drop in the bucket drop in the bucket तो bucket में एक drop का बूत का पानी तो बहुत छोटा होता है ना उसको समझाने के लिए बोलते है यह big drop of bucket means कोई बहुत छोटा चीज है एक बड़े चीज का कोई एक छोटा शाव पाठ है इसको क्या बोलते है drop in the bucket okay so I am come to the next page page 35 page 35 यहाँ पे कुछ sentence है हम लोगो को उसका sound बताने उसका sound को क्या बोलते है तो यहाँ पे लिखो describe these sounds तुम लोगो को hint box दिया जाएगा जैसे की the sound of rain हम उसको क्या बोलते है peter patter यहाँ पे देखो hint दिया हुआ है peter patter okay tolling of bell जब bell ring होता है तो हम क्या बोलते है ding dong single cut of scissor हम लोग जब कांची scissor से काटते है कांची से काटते है कुछ यह cloth यह पेपर तो उसका जो sound होता है slip slip okay drumming sound drum का जो sound हो क्या बोलता है rub a dub sound of belching उसको बोलता है rub rub sucking noise while eating or drinking eating खाने या कुछ पीने की समय का आवाज आता है है ना होसे उसको क्या बोलता है slurp slurp act of smelling सुनने की वो acting जो करता है उसको क्या बोलता है sniff sniff dog करता है sniffing dog हम लोग बोलता है the sound of a camera यह तो आप लोग जानते हो camera का sound क्या है click click okay देखो यहाँ पे कुछ picture है और यहाँ पे what है हम लोग को match करना है देखो number one है C C मतलब clip plop okay number two है G मतलब boom बड़ा सा आवाज number three है E E है Russell वो पत्ते सुखे पत्ते की उपर से जब हम लोग चलते है तो कुछ आवाज होता है ना उसको बोलता है Russell number D sorry number four is D D is pop यह जो उन्हों का पास जो balloon होता है ना balloons जब फटता है तो कैसे आवाज निकलता है pop number five number five है B crunch यह वाला number six है F F is broom जब हम लोग गाड़ी चलाते है ना वो आवाज होता है broom last one is number seven A तो आख जब जलता है तो आख का आवाज कहता होता है it is A मतलब crackle okay so you do this page and learn it okay thank you students bye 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 झाल झाल